नमस्कार, astro tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। भगवान कृष्ण अपने मुकुट में मोर पंख क्यों धारण करते हैं? क्यों भगवान कृष्ण को मोर पंख चढ़ाया जाता है? आपने देखा होगा मंदिरों में जहां भगवान कृष्ण की मूर्ति है, मुकुट में मोर पंख लगा रहता है। और जन्माष्टमी के मौके में भी जब भक्त भगवान कृष्ण का पूजन करते हैं, श्रृंगार करते हैं, तो मुकुट में मोर पंख अवश्य लगाते हैं। तो आखिर ये मोर पंख लगाने के पीछे की कथा क्या है? क्यों मोर पंख लगाया जाता है? भगवान कृष्ण को मोर मुकुटधारी भी कहा जाता है, तो इसके पीछे कारण क्या है? कई कथाएं प्रचलित हैं कि क्यों मोर पंख लगाना चाहिए। उसमें से जो सबसे प्रसिद्ध कथा है वो हम आपको सुनाते हैं। माता यशोदा भगवान कृष्ण को कान्हा कहकर पुकारती थी और वो कान्हा का खूब श्रृंगार करती थी। उनको हमेशा मुकुट पहनाती थी और मुकुट में मोर पंख लगा देती थी। ये तो यशोदा मैया का भाव था कि माता जो है कान्हा को सजाने के लिए मोर पंख उसमें लगाती थी। लेकिन एक बहुत ही महत्वपूर्ण कथा मिलती है कि मोर पंख लगाने के पीछे कारण क्या था, क्यों मोर पंख कान्हा को लगाया जाता है। बहुत सारी कथाओं में ये जो कथा आपको सुनाने जा रहे हैं ये सबसे प्रसिद्ध कथा है। ऐसा कहा जाता है, ऐसा कई कथाकारों ने वर्णन किया है कि जब भगवान विष्णु त्रेता युग में श्री राम के रूप में अवतार लिए थे, उस समय जब श्री राम चौदह वर्ष वनवास के लिए जाते हैं अपने भाई लक्ष्मण और पत्नी सीता के साथ, तो आप सबको कथा पता है कि वन में जब भगवान राम, लक्ष्मण और सीता रह रहे थे तो एक दिन रावण माता सीता का हरण करके ले जाता है और भगवान राम और लक्ष्मण वन वन भटकते हैं माता सीता की खोज में। सभी से माता सीता का पता पूछते हैं, पेड़ों से, पौधों से, वनस्पतियों से, जीव जंतुओं से, पक्षियों से, सबसे माता सीता का पता पूछते हैं कि क्या आपने सीता को कहीं देखा है, सीता किधर गई है, सबसे पूछते हैं। तब एक मोर ने भगवान राम से कहा कि मैंने देखा है कि रावण किस ओर माता सीता को लेकर के गया है, तो मैं आपको उसका रास्ता बता बता सकता हूँ।
लेकिन मैं उड़ कर जा चलूँगा और आप तो पैदल हैं तो आप नीचे चलेंगे। तो मोर ने उपाय सुझाया कि मैं अपने पंख जो है गिराते हुए चलूँगा रास्ते में, ताकि आप जो है भटके नहीं और सही रास्ते पर चलें। ऐसी कथा मिलती है। तो मोर आकाश मार्ग से उड़कर चल रहा था और भगवान राम और लक्ष्मण पैदल रह, चल रहे थे। वो बीच बीच में अपने एक पंख गिराता जा रहा था ताकि रास्ता प्रभु राम और लक्ष्मण ना भटके। लेकिन मोर के पंख जैसे रास्ते में गिराता गया तो वो सारे पंख उसके गिर गए और अंत में मोर जो है मरणासन्न हो गया, उसकी मृत्यु निकट आ गई। ऐसा कहा जाता है कि मोर के पंख एक विशेष मौसम में ही गिरते हैं, अपने आप झड़ते हैं, गिरते हैं मोर के पंख। लेकिन अगर वो जानबूझ के पंख को गिराया जाए तो इससे मोर को बहुत क्षति पहुंचती है, उसके शरीर को क्षति पहुंचती है और उसकी मृत्यु हो जाती है। तो जब भगवान राम ने देखा कि मोर किस तरीके से जो है अपने प्राण त्यागने के लिए आतुर है भगवान राम की सेवा के लिए, माता सीता का पता बताने के लिए, तो भगवान राम मोर की इस भक्ति से बहुत प्रसन्न हुए, बहुत द्रवित हुए, भावुक हुए और श्री राम ने उस मोर से कहा कि वो इस जन्म में तो मोर का उपकार नहीं चुका सकते, मोर ने जो उपकार किया है उसका मूल्य नहीं दे सकते, परंतु अगले जन्म में मोर के सम्मान में वो मोर का पंख अपने मुकुट में अवश्य धारण करेंगे। ऐसी कथा मिलती है। तो जब अगला जन्म भगवान विष्णु का हुआ श्री कृष्ण के अवतार के रूप में, तब भगवान कृष्ण ने मुकुट में मोर पंख धारण किया। और सब कुछ प्रभु की प्रेरणा से ही होता है। प्रभु जैसी प्रेरणा करते हैं सृष्टि में वैसे ही काम होते हैं। तो भगवान कृष्ण ने प्रेरणा दी होगी माता यशोदा को और माता यशोदा उनके मुकुट में मोर पंख लगा देती होंगी। तो इस तरीके से ये कथा प्रचलित है कि मोर पंख भगवान कृष्ण को क्यों जो है अर्पित किया जाता है जन्माष्टमी के मौके पर। तो आप भी जब जन्माष्टमी का पावन पर्व मनाएं तो भगवान कृष्ण को मोर पंख अवश्य अर्पित करें। जो लोग भगवान कृष्ण के मुकुट में मोर पंख लगा देते हैं, भगवान कृष्ण उन पर बहुत प्रसन्न होते हैं और उन पर विशेष कृपा करते हैं। तो जब आप इस बार जन्माष्टमी मनाएं तो अवश्य भगवान कृष्ण के पूजन के समय उनके मुकुट में एक सुंदर सा मोर पंख लगा दें, ताकि भगवान आप पर प्रसन्न हो और आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करें।
तो आप सबको जन्माष्टमी के पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। कान्हा आप पर कृपा करें, आपके कष्टों को दूर करें और मनोकामनाओं को पूर्ण करें, ऐसी हम भगवान कृष्ण से प्रार्थना करते हैं। बोलिए जय श्री कृष्ण।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।